नमस्कार दोस्तों। दोस्तों कल का दिन NCB की पूछताछ में बहुत ज़्यादा हरकत वाला रहा था और हरकत वाला इसलिए बोल रहा हूँ कि आ, कई जो है कल बड़े बड़े नाम जो है पूछताछ में सामने आ रहे थे, जिसमें जया शाह NCB की पूछताछ में सीधे लाइन पर आने ही वाली थी कि दो तीन जो है चैट भी वायरल हो गई थी, जिसमें जो है नाम आ रहे थे खासकर एक डी नाम से, एक के नाम से, एक एस और एक एन नाम से। ये चार नाम, ये चार वर्ड जो थे वो सामने निकल कर आए थे। शाम होते होते जो है कई सारे जो वर्ड्स थे, जैसे डी नाम से deepika padukone था, वो क्लियर हो गया था। और दीपिका को तो ऑलरेडी हम लोगों ने पहले भी देख देख रखा है करण जौहर की पार्टी में। करण जौहर की पार्टी में कैसे ये मैडम जो थी, जो एक छोटे से बच्चे के कंधे पर बैठी हुई थी, हम सब ने देखा है। और के नाम से जो नाम आया था वो आया था करिश्मा प्रकाश का। करिश्मा प्रकाश जो है वो इसी की दीपी deepika padukone की जो है मैनेजर है। तो के से जो नाम है वो है करिश्मा प्रकाश। और एस नाम से जो नाम आ रहा है, जो श्रद्धा कपूर का नाम है एस से, दूसरा नाम सारा अली, सारा अली खान भी है, तीसरी एस नाम से ही एक और नाम भी आता है श्वेता नंदा का, जो कि अमिताभ बच्चन यानी जया बच्चन की बेटी है। एस नाम से ये तीन नाम हो सकते हैं, तीनों के तीनों का नाम जो है NCB के रडार पे है। तो एस नाम से तो मुझे यही लग रहा है, बाकी एन नाम से जो है वो अभी तक क्लियर नहीं हो पाया है कि एन नाम से कौन हो सकता है। तो आपको कौन लगता है कि एन नाम से कौन सा बड़ा स्टार हो सकता है, बड़ा या छोटा जो भी हो सकता है एन नाम से, जो क्लियर नहीं हो पाया शाम तक भी कि एन नाम से कौन होगा। लेकिन हाँ, एन नाम से जो मुझे याद आ रहा है अपनी तरफ से, वो याद आ रहा है श्वेता नंदा की बेटी जो है नव्या, नव्या नंदा, उसका नाम मुझे लगता है कि एन से, वो भी तो एक एन से नाम है और वो भी तो पुलिस के, सॉरी NCB के रडार पर हो सकती है, क्योंकि ड्रग्स लेते हुए उसकी कई सारी जो वीडियोज़ हैं, कई सारी जो इमेजेस हैं, पिक्स हैं, वो वायरल हुई थी और हमेशा वायरल होती रहती हैं। और rhea chakraborty जो थी वो तो तस्करों की जो है सरगना है। कल ऑलरेडी जो है NCB ने बोला भी है और रिपब्लिक टीवी भी बोल रहा है कि rhea chakraborty जो है एक सरगना थी ड्रग रैकेट की। तो एन नाम से नव्या नंदा हो सकती है या नहीं हो सकती है, ये आप भी मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी एन नाम से कोई और नाम, पॉपुलर नाम आपकी नज़र में आ रहा है तो आप भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वैसे जिनके नाम मैं ले रहा हूँ वो सारे के सारे जो हैं NCB के रडार पे हैं इस टाइम पे। लेकिन एक बात ये भी सच है कि इक्का दुक्का जो नाम निकल के सामने आ रहे हैं NCB के थ्रू या जो NCB जिनसे पूछताछ कर रही है उनके थ्रू, ये सब वो हैं जो इस केस में बलि का बकरा बन सकते हैं, क्योंकि जिनके नाम सामने आ रहे हैं वो तो बलि का बकरा बन ही जाएंगे और बाकी लोगों को बचाने के लिए। जबकि सच्चाई ये है कि bollywood का 99% जो है वो नशेड़ियों से भरा हुआ है bollywood।
कंगना रनौत ने भी ना जो रेशियो बताया था ना 90% का, वो मुझे लगता है अपनी तरफ से जो मैंने bollywood पे जितना रिसर्च किया है, bollywood को जितना जाना है, bollywood में जितनी मेरी सोर्सेज हैं दो चार, उनके थ्रू जो मुझे लगता है वो 99% का रेशियो है नशेड़ियों का। और ख़ासकर इसमें नशेड़ी जो है ना वो ड्रिंक शराब के कम है और गांजे के और जो ड्रग्स है ना उससे रिलेटेड जो नशा है वो ज़्यादा है bollywood के अंदर। अब बात करते हैं दूसरे नशेड़ी गैंग के सरदार यानी अनुराग कश्यप की। हर फालतू मुद्दे पर देश की सरकार को गाली देना, ट्वीट करना, मीडिया में बयान देना, आज की डेट में ये इसका जो है ना पेशा बन चुका है। फिल्में इसकी दो पैसे की नहीं होती है, उनकी स्टोरी जो है दो पैसे की नहीं होती है, लेकिन इसको जो है सरकार को किसी ना किसी मुद्दे पर किसी ना किसी बहाने से गाली देनी है और एक तरह से पब्लिसिटी करनी है अपनी। ये इसका जो है मुख्य रूप से आज की डेट में काम है। हर मुद्दे पर ट्वीट पेलने में ये बंदा माहिर है, चाहे कोई भी मुद्दा हो, उस मुद्दे की इस बंदे को जानकारी हो ना हो, उसकी नॉलेज हो ना हो, इसे कोई मतलब नहीं है, लेकिन ट्वीट करना इसका मुख्य शौक है आज की डेट में। लेकिन जब से पायल घोष नाम की एक एक्ट्रेस ने इस पे सेक्सुअल हरासमेंट का आरोप लगाया है तो ये बंदा गायब है। ये बंदा ना दिखाई दे रहा है, ना मीडिया में दिखाई दे रहा है, ना ट्विटर पे दिखाई दे रहा है, ना कहीं किसी सोशल साइट पे दिखाई दे रहा है। तब से ये बंदा गायब है। और पायल घोष ने अपने जो बयान में कहा था, तो उसने कहा था कि जब अनुराग से मिली थी तो उसने जो है अनकंफर्टेबल फील कराया था, गलत इरादे से उसको छूने की कोशिश की थी जब उसको अपने घर पे बुलाया था, और घर पे उसको उस टाइम पे बुलाया गया था जब वो अकेला था। तो एक तरह से उसके जो इरादे थे, उसकी जो इंटेंशंस थी, वो उसे कहीं ना कहीं जो है ठीक नहीं लगी पायल घोष को, और तभी उसने जो है मीडिया में ऑलरेडी बयान दिया है। और कल जो है मैं शाम को ऑलरेडी अनुराग कश्यप के अगेंस्ट जो है एफआईआर भी कर दी है पुलिस में। तो अब देखते हैं कि आगे इसका क्या हाल होता है, इसको पुलिस अरेस्ट कर पाती है नहीं कर पाती है। वैसे मुंबई पुलिस क्या करेगी वो तो सभी को पता है, अरेस्ट कर भी लेगी तो उसके आगे क्या होगा वो भी हम सब जानते हैं कि पुलिस क्या करेगी। लेकिन हैरानी वाली बात यह है कि इतने सारे आरोप लग चुके हैं इस बंदे पर और अनुराग अनुराग कश्यप के मुंह से एक शब्द भी नहीं निकल रहा इस टाइम पे। और हकीकत तो ये है कि अब वो बोलेगा भी नहीं, क्योंकि उसके पास बोलने को इस टाइम पे कुछ है ही नहीं। और वो खुद जो है अपनी जो लंगोट उसकी ढीली पड़ने लगी है, वो उस लंगोट को टाइट करने में लगा हुआ है कि कैसे जो है एक अग्रिम जमानत वो ले ले, या फिर पुलिस से इस टाइम पे वो साठगांठ करने पे लगा होगा, या फिर हो सकता है अपने वकीलों से बात करने में लगा होगा, तो वो सोशल मीडिया में इस टाइम पे आ ही नहीं रहा है। दोस्तों, हमारे सामने जो है आज के समय में नए नए नाम सामने आ रहे हैं, जो नाम ऐसे ऐसे हैं जिनके चेहरे इतने घिनौने हैं कि हम लोग उनको एक टाइम पे अपना आइडल मानते थे। तो ये सब या तो जो है नशेड़ी गंजेड़ी हैं जिनके नाम सामने आ रहे हैं, या सब जो है हवस के पुजारी हैं, वासना के पुजारी हैं, जो नई नई जो एक्ट्रेस आती हैं, जो छोटी छोटी एक्ट्रेस आती हैं, जो एक कह सकते हैं कि सुनहरा भविष्य देखने के लिए मुंबई में जाती हैं और उनको यूज करते हैं जो लोग, ये वो चेहरे हैं। और ये सही समय है जब इन इस गंदगी को जो है हम लोग साफ़ कर सकते हैं। और एक बात और बता दूं कि इस गंदगी को कोई NCB, कोई सीबीआई जो है साफ़ नहीं कर पाएगी, क्योंकि इसे हम लोग साफ़ कर सकते हैं। हम लोग इन लोगों को जो है स्टार बनाते हैं, हम लोग इन लोगों को पूजते हैं, हम लोग इन लोगों को अपना आइडल बनाते हैं, तो हम सब मिलकर ही इस गंदगी को साफ़ कर सकते हैं। हमारे अलावा कोई भी bollywood को इसकी औकात नहीं दिखा सकता है। ये एक कह सकते हैं आज के समय की सच्चाई है। और ये भी एक फैक्ट है कि आज अगर हम इस गंदगी को साफ़ नहीं कर पाए ना, तो आने वाले समय में ना जाने कितने sushant और कितनी Disha और कितनी दिव्या भारती इसकी भेंट चढ़ेंगी।